और्लोत कि के早ए कि कुदो मॉर्निंग फ्रेंड मैं वां सबका दोस्त पेंटू और अज में आज में जा रहा हूंक गुपतेसर तो जो लोग गुपतेशर के वारे मैं जानते नहीं है मैं उन को बता दू कि गुपतेसर उडिसा में है और कोरापुप डिस्टिक में है तो कोरापुप डिस्टिक उडिसा का सबसे खुब्सूरत जगा है और जगे भी देखो न आप बड़े खुब्सूरत है यह देखो दोनों तरफ ही जंगल ही जंगल जहां आप जाओगे ना वहां जंगल तो बड़े मज़े हैं देखते हैं इस सुबह सुबह ठंड में ना मज़ा आ रहा है चलने में क्या कहना वाई और उडिसा का सबसे खुब्सूरती हमारे कोरापुप डिस्टिक को बोला जाता है बहुत कुपसुरा जगा है और चलिए चलते बाइक में चलो भाई जो भाई जो अभी अब तो चाहरे हैं पातर पूट को चेकर देखने लाएं बहुत कुपसुरा जगा है और याद तर्ज मेना पड़ा बज़ा आरा है वाई क्या बोलू आपके पारी नहीं किलती है और तो आज अब भी पादरपुट पहुंचने वाले बस पासमी है जार सुबह के आड बजने वाले अभी तो दूप निकला नहीं है तो देखते हैं और एक तरफ बंदर ही बंदर है यार कि अब आज अब शुबह का नजारा अब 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 भाई कि आन जारा आप लोगों को मैं दिखाऊंगा और सुबह सुबह यह दिखो कर क्या दिखा रहा है अत्रा लाल हो गई कि अब भाई कि अब चलने में बड़ा मज़ा आ रहा है कि क्या कुछ सुरत नहीं जा रहा है मस लग रहा है कि मैं औरी सामें हूं काफी सालों से लेकिन और फर्स्ट टाइम निकला हूं घूमने के लिए इससे पहले मैंने कभी घूमा नहीं है उड़ी सा तो मज़ा आएगा देखने में आई यह देखो यह अपना व्यू यार खोड़ा चाया धूप निकला नहीं है इसलिए उतना पदा नहीं चलता जाल नजारे मसते हैं देखने में इससे बढ़िया कुछ नहीं इससे बढ़िया तो कुछ नहीं यह बातर पूट का यह जो ब्रीज है ना यह ब्रीज बहुत सालों से और यह ब्रीज ब्रिटीस लोगों ने बनाया था यह ब्रीज का हालत थोड़े ठीक नहीं है लेकिन ब्रीटीस लोगों ने बनाया था इसलिए अभी तब टीका हुआ है यह बड़ा खुब्सूरत में जा रहा है इतना सालों से मैं उडिशा में रह रहा हूं लेकिन मैं खुद कभी घुमने नहीं निकला आज आज पुरा गरूंगा भाई यार हम लोगों को देखके बंदर क्यों भाग रहे हैं यह लोग तो भागने वालों में से हैं नहीं भागाने वालों में से हैं फिर देखो माता जी कत्र मंदिर सुबह सुबह ठंड है हुआ हुआ है है हुआ है याज पड़ा नहीं आप लोगों कैसा दिख रहा होगा लेकिन मेरे को तो मस्त लग रहा है बंदर याद डरता तो नहीं हूं मैं बंदर उसे पही ना जाता हूं जाए पास में अब भाई कुछ करियो मत एव एव यह लोग तो मजह में है और चाल नहीं मजह में ना अई तो गुस्टे में आ रहा है अब बढ़क रहा है तेकिन मजह में भाई लोग इंसान लोग अभी तो यह थेंडियों के मजह से तेकिन लोगों मजह में बहाज है लेकिन वाई रोज है और लोग आगे अम लोग बढ़ते हैं लेकिन भूमने का मजह तो कुछ और ही है तो महीं लोग अभी जा रहा हूं मैं कोटा जेक्शन तो लगबग पहुंची गया कोटा जेक्शन तो आप लोग कभी बीदर से आओ ना तो आप लोग तो अवेशनी जैपूर से आना पड़ेगा आप लोगो तो कोटा जेक्शन से दो रास्ते जाते हैं तो सीधे आप आगे ना आप राइस साइड जा तो गुपतस्वर आएगा और लेव साइड के जो रास्ता है वो सब्सक्राइब के तरफ जा रहा है और हमारी यह राइट साइड को रास्ता है जो हम लोग को जाना है गुपतसर के तरफ पातुर्पूर्ट में खाऊंगा सोचा था लेकिन वहां पर वाइसा कुछ मिला नहीं तो अभी हम लोग बोईपारी गुड़ा चौक पर तो आपको दिखा दू यह बोईपारी गुड़ा का सेंटेर एरिया मेरे पीछे में जो रास्ता है ना यह जाता है जैपूर को और कोड़ा बाचु में यह सौटकट रास्ता यह भी चैपूर जाने के लिए और मेरे इस तरफ जो रास्ता है ना जो बस जा रहा है यह जाता है मालकान कीरी के तरह ठीक है लेकिन हम लोग जाएं सीधे हमारे रास्ता है गुपतेश्वर्ट जो हम लोग को सीधे जाना है तो यह में एरिया यहां बजार वगेरा मार्किस कव है तो चलिये चलते हैं लगबग हम लोग आ गए तो एक प्रॉब्लम हो गया है क्या है कि यह जो रास्ता है यह रास्ता से गुपतेश्वर स्रिप 13 किलो मेटर है तो किसी कारण से वह रास्ता पुरा ब्लॉक कर दिया गया ह कोई जा नहीं पा रहा है तो अभी हम लोग आया है यह पीछे के तरफ से तो और एक रास्ता जाता है यह लेप साइट का तो बंद कर दिया गया है यह रास्ता और एक राइट साइट के तरफ जो रास्ता भी जा रहा है यह पढ़ जाएगा 30 किलो मेटर तो हम लोग का वह पढ़िए आगा 30 किलो मेटर तो ये प्रॉब्लम हो गया है तो कोई बात नहीं हमें एक भाई मिला है यह नाम क्या है यह हमें कुछ नाम संजय यह हमें कुछ आगे तक तक तोचा देगा और इन्वेशन दिया है कि उदर का राफ्ता बंद है यहां से लॉंग पढ़ेगा ने तो बात करने के लिए तो चलते है और आगे जो भी कुछ होता है अबि और तिखाते आ शुल कोई होता है कि perlu और शुदम बार भिलाय這邊 कें तो यहां समन्हों को स्ञा नहीं करना है और इदर संजय का बाओ है तो तो संजय इदर चले ही आएगा और हम लोग जाएंगे सिरू हाँ आपको भीगाने के लिए बाहद बहुत है। इपको है जो फिर मिलें यह जो हुआ हुआ है। मेरा दोऊ है आंपा कुलां और आंपा का लाधु आपका तो यहां से सीधे भी रास्ता निकल वेकर लेकर नहीं गाए अब लोग 13 km से जाने वाले थे ना वहां पे नजारे पड़े अच्छे थे ते आप अब पता निए अब गॉक जा रहे हैं तो आप लास्ता कैसा है तो देखने के लिए कैसा भी लेगा धरे चले तो साइक में से लिए ठास्ता बीन मरेगा है टूआ खाग्स्ता रास्ता नोग्सानी प्रद की जया देए अपरेत ड Kitchen रखने TE-डे कर्क के लिए्या कॉस्टों ऑरन थ्यक्पाटनी ःफ्मार्स में तो acknowledgement ok गधाने काहां सोटेश है वहाँ सब्सक्राइब अन्याज में पांस के घाला अप्रणा याल्गे से जाड़ेता हो शिशन्द फीन हो पांद गजाने है गए भूह जो कि पोला कि अमस्ट कट जाओ याल फाग शाथ कि अलो मिनट पड़ेगा कि आप टरज बसकी दुख जांग कि अब गाज दुख जो पदा निक है अब लोग कहा जारें आप आप लुग चाहे जाए यहां तो तो पहुता है यह वाही जाँ यहां काने शचछा सआए यहां सो साथ कंड़ती है पिंखे भी सुने रुटा को साथ किने दो कि से खंड़ती है अनाट जाथ कि लोगें कि अउन हमार भूमिया रोगा, राख को दो जा की खानर की खानर आँ, अजय में अनलगी में अजय मुआए को दो जा कि खुए है। दो फुर में आख को दोगी कंगा दोगी है। जचे लागाँ जगा करें, आपिस्टान कい लागा हूं लुष के लागारी की हुष, जब दुम कर लागा कर लागा है जचाना चाहा है जजए लुष, बद्दोट्कन काष़ओ जडा कुंदे पीष कर लुष अवार भाई जी का आलेट करा आवे पूड़ा आपाइड लगण है, तो पोच पोच जा है अब पोच जा है, अब आपको पोच जा है गो जीजे, दाड़ी मेजे ने सब लगे हुई है अब काफी प्यास लगा हुआ है कि नाइंडी किलो मेटर के जली करके आरे हैं तो फाइक काई पार करके हैं तो फाइनली भाइलो अब गुपतेसर का घाठ पे आ गया है और मेरत यहां पर अभी नहाने का प्लान है कि यहां यहां खुझे नाओगा फिपूजा करूगा तो देखिये हमारा गुपतेसर का घाठ अगल उभी तो फिर गुपतेसर का गाठ इस बड़ा कुषटर दिटें आप यहारिये देखे आप अधुए है जाने वोडे पास्ते हैं तो फाइनली गाईस हम लोग पहुच चुके हैं और यह आप देख पा रहे होंगे पुरा उपर तक है सिडिया चड़ के जाना पड़ेगा और मैंने पूजा का सामान भी ले रखा है तो पता नहीं अंदर वीडियो अलाओ कर रहे हैं कि नहीं लेकि के लिए जिए चलना सुरू कर दिया है मैंने मुबाइल के लिए उनों कुछ बोले में मैंने मुबाइल मीचे जुगा कर रखा था देखते हैं उपर क्या होता है आप लोगों को दिखा दूमें सिडिया अब बहुत उपर तक जाना है तो अभी से तो गावट लग रहा है अब दो करना सुरू जान तो देखते हैं या पादी का दर्सन के लिए तो इतना बनता है इसके रहा चट्रे तो हागत रहा है बजा बहुत आ रहा है प्टशत देखें नीचे काहता चट्रिया है आई आई ने में लोग एंट्री कर गया है प्टशत के अंदर ने अरु पहर बास प्रम्दा कर दोगेव खालगां इस प दूंदब जाएंः इस बादर जानः कर दो पोर बास है बासी जाह, आई एसके रहा है आप लोग देख सकता है यहां के सिवली है आप सो फाइनली हमार पूजा हो गया है कंप्लीट और अब मंदिर से निकलेंगे तुरेता गुपतेश्वन अजी के धरसन हो गए अब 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 मिखलेंगे अब उतरते हैं अब घुमेंगे पूरे गुपतेश्वन तो फाइनली पूजा हो गया अब हम जारे घुमने के लिए स्वर्गुदार पहाडी के अंदर है चन्ना पड़ेगा मजे आएंगे यहां करना जारा बड़ मस्त है देखने लाए फिल बना खर्फियो इपाहाँ यह देखियो नसीब होना चागिया और ये हो दर्सन करना नसीब होना चाहिए कर दो कर दो कर दो कि आसा नजारा मैंने कब भी नहीं देंगा इस नहीं जारा आपना इस मेरा वीडियो जो भी देख रहा हो गाना तो सबसे यह कहूंगा आप लोगे एक बर आना चाहिए कुंड पकुश्यागा जगा जगाता जाँ आए प्रॉप प्रॉप जाएगा केंपनिंग वगेरा का जाएगा तो तो उसकरव का कुछ दिख रहा है घूम के आते हैं अपना ब्लॉग यार बहुत लंबा बन गया है हम्rauen के की आते हैं क्या तो जाएगा हमनल में गिल डिला कर दो तो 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 जो जूम कह 것을 के plotा कर दो तों में हम् 근े खुह से विलीन के घुत कर दिक कर दों expresses झाल झाल अंदर एक गुफा थी जो अंदर 100 किलो मिटर तक जाती है मैंने कोशिस किया लेकिन अंदर फूरा बहुत अंदर है बहुत अंदर है लाइट वगरा कुछ नहीं है यहां के पुजारी कहाते हैं कि अंदर सिब्लिंग है 100 किलो मिटर दूर और गंगा है पाताल गंगा और आप खड़े हो के नहीं जा सकते आपको अंदर जाना पड़ेगा 100 किलो मेटर तो उन्होंने का आप जा सकते हो तेकिन आपको लाइट ले जाना पड़ेगा और मेरे पास टॉर्च बगरा कुछ नहीं है यह तो अंदर ले जा कि आपको दिखाता ज़रूर है यहां की खुप्सूर्ती पस्तावा है थोड़ी अंदर जा नहीं पाया लेकिन अंदर पूरा अंदर है पूरा अंदर कुछ नहीं दिखता है तो टोर्च पगर आप पातल लंका सीब्लिंग और पुजाली कुछ क्यारत है कि साइट स्रिलंका जाने का भी रास्ता अंदर से है तो पता नहीं मानियता है और कहा जाता है भगवान राम यहां आये थे माता सीथा के साथ और भाई लच्मन यहां आये थे यहां उन्होंने भगवान सीब का पूजा करके गये थे तो इसलिए हाँ पर बहुत सारे लोग आते हैं पूजा के लिए तो थोड़ा पस्तावा तो हो जाएगा लेकिन आप लोगों को भी आना चाहिए तो फाइनली यहां सो लोग निकल गया और अब मेरों को यह ब्लॉक यहीं खतम करना पड़ेगा क्यूंकि अब बैटरी खतम हो चुका है मेरा तो आज के लिए इतना ही वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और देखेगा जरूर अ हुआ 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 है